मुख्यमंत्री फेलोशिप योजना के अंतर्गत कौन कौन आवेदन कर सकता है, इसके लिए पात्रता क्या होगी, इसमें ट्रेनिंग भी होगी और अगर मतलब ट्रेनिंग तो होगी ही, और होगी तो कितने दिनों की ट्रेनिंग होगी, वो सब संपूर्ण जानकारी वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो पर शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। इस वीडियो में बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा कि कितने दिन आपको ये इस नौकरी इस पद पर रखा जा सकता है, ये भी हम आपको बताएंगे। तो पूरी जानकारी ज़रूर देखिए और लास्ट में ये भी बताएंगे कि इसमें कौन महिला या पुरुष भी आवेदन कर सकते हैं या नहीं। आइए जानते हैं। अब आप यहाँ पर जान लीजिए कि मुख्यमंत्री फेलोशिप योजना में चयनित हुआ परमानेंट नौकरी उसे मिलेगी या कैसे क्या है, चलिए जानते हैं इसके बारे में। अभी पात्रता के बारे में भी हम आपको बताएंगे। पहले ये कुछ मापदंड दिए गए हैं, इसके बारे में जान लेती जान लीजिए कि मुख्यमंत्री फेलोशिप योजना में चयनित युवाओं को अभी केवल एक साल के लिए नियुक्ति दी जाएगी, यानी कि ये नौकरी एक साल के लिए दी जाएगी। इसके बाद सरकार इस पर विचार करेगी कि इसे आगे बढ़ाना है या नहीं। यदि युवा अपने काम को भली भांति करेंगे तो सरकार आ, सर तो सरकार से आगे एक साल तक के लिए और बढ़ा सकती है। युवाओं के लिए एक सुनहरा मौका है जिससे वह अपने विकासखंड का चौमुखी विकास कर सके और कार्यक्रम अवधि के दौरान युवाओं को जिलाधिकारी तथा मुख्य विकास अधिकारी की निगरानी में कार्य करना होगा, यानी कि जो आपके जिले के अधिकारी हैं और मुख्य विकास अधिकारी के निगरानी में आपको काम करना है, वर्क करना है। तो यदि आप इस समय आवेदन करना चाहते हैं तो इसकी पात्रता हम आपको बताएंगे। वीडियो के लास्ट में हम आपको ये भी बताएंगे महिलाएं या पुरुष कौन आवेदन कर सकता है। ठीक है, यदि आप भी इस योजना के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो पहले इस पात्रता को जान लीजिए। उत्तर प्रदेश फेलोशिप योजना की पात्रता निम्न प्रकार है। अभ्यर्थी के पास प्रमुख संस्थानों एवं विश्वविद्यालयों से साठ अंकों साठ प्रतिशत अंकों से अधिक पाने वाले स्नातक और उच्च स्नातक इसमें भागीदारी होंगे, उन्हीं को वरीयता दी जाएगी। साठ परसेंट आपका अंक होना चाहिए। शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए। आवेदक को कंप्यूटर व I T I का ज्ञान जरूरी है। अभ्यर्थी की अधिकतम आयु चालीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। सूचीबद्ध किसी भी क्षेत्र में प्रसंगति या फिर अनुभव होना चाहिए। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था। उत्कृष्ट कंप्यूटर कौशल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अनुप्रयोगों पर काम करने की क्षमता व संचार कौशल भी होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद आगे हम जान लेते हैं, ये कुछ इस तरीके की वेबसाइट आपको मिल जाएगी।
इसमें कुछ और नियम और शर्तें दी गई हैं, आप देख लीजिए कि इसमें मैंने आपको बताया साठ परसेंट अंक होना चाहिए और हिंदी भाषा बोलने में कुशल होना चाहिए। आवेदन पत्र में सूचीबद्ध किसी भी क्षेत्र में प्रासंगिक कार्य या कोई भी इसमें पारंगत होना चाहिए और इस प्रकार का अनुभव होना चाहिए। मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि कौन कौन से क्षेत्र में आपको काम करना पड़ेगा। इसके बाद कंप्यूटर का ज्ञान मैंने आपको बताया और फील्ड वर्क कार्य करने में इच्छुक हो, यानी कि फील्ड में आपको वर्क करना पड़ेगा। पिछली वीडियो में ही मैंने आपको बता दिया। और इसकी अधिकतम आयु चालीस वर्ष रखी गई है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शोधार्थी द्वारा आकांक्षात्मक विकास खंड में राज्य स्तर और समस्त योजनाओं की समवर्ती मूल्यांकन कर उप जिला अधिकारी व विकास खंड विकास अधिकारी से समन्वय करते हुए किया जाएगा। उक्त कार्य के प्रभावी संपादन हेतु योजनाओं का सर्वेक्षण, अध्ययन, प्राथमिक आंकड़ों का संकलन, अनुश्रवण का कार्य किया जाएगा। शोधार्थी द्वारा योजनाओं के संचालन में आ रही चुनौतियों के निराकरण एवं योजनाओं में जनमानस की अपेक्षा लाभ पहुंचाने हेतु सुझाव प्रस्तुत किए जाएंगे। साथ ही शोधार्थी द्वारा लाभ योजना द्वारा योजना से संबंधित नीति निर्धारण, योजना के कार्यान्वयन से संबंधित कार्य में प्रतिभाग किया जाएगा। इसके बाद कार्य की रिपोर्टिंग देख लेते हैं, यहाँ पर क्या जानकारी इसमें दी गई है। इसमें हाँ, एक बात और हम आपको बताना बता देना चाहेंगे कि इसमें आपको ट्रेनिंग लेनी होगी, ठीक है। इसमें आपकी ट्रेनिंग होगी पंद्रह दिनों की करीब। तो प्रशिक्षण कार्यक्रम ये देख लीजिए, प्रशिक्षण कार्यक्रम यहीं पर दिया गया है। मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया भी था, बताया भी था। और फेलोशिप कार्यक्रम में अंतर्गत चयनित अभ्यर्थी को दो सप्ताह का प्रशिक्षण कराया जाएगा। और प्रशिक्षण के प्रथम सप्ताह में सामान्य परिचय और द्वितीय सप्ताह में कार्यक्रम विषय या प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। उक्त प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश प्रशासनिक एवं प्रबंधन एकेडमी लखनऊ द्वारा दिया जाएगा। और प्रशिक्षण में आई I T में आई I T एवं आई I am जैसे विशेष संस्थाओं के विशेषज्ञों का व्याख्यान भी आयोजित कराया जाएगा। नियोजन विभाग द्वारा प्रशिक्षण कार्यक्रम तथा कोर्स की विषय वस्तु हेतु उपाम से समन्वय किया जाएगा। तो ये सब जानकारी तो मैंने आपको दे दी। कुछ लोग ये कमेंट कर रहे थे क्या महिलाएं भी इसमें आवेदन कर सकती हैं। वैसे जहाँ तक से है इसमें पुरुष ही आवेदन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा उनके लिए और महिलाओं के लिए कम ठीक रहेगा। वैसे कहीं पर ये नहीं बताया गया है कि महिलाएं आवेदन नहीं कर सकती हैं या पुरुष नहीं कर सकते, करने को दोनों कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कहीं पर नहीं दिया गया है कि महिलाएं आवेदन नहीं करेंगी, केवल पुरुष करेंगे, तो दोनों कर सकते हैं इसमें आवेदन। हालांकि लेकिन जो जहाँ तक से हम हम अगर सलाह दें तो आपको तो पुरुष ही इसमें आवेदन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, महिलाएं इसमें आवेदन ना करें। बाकी आपकी इच्छा है। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अगली वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं कमेंट करके जरूर।